Hey, welcome back to the channel one. I hope you guys are doing absolutely fine. आप सब तो ये चीज जानते होंगे कि हर एक गेमर का एक सबसे बड़ा ड्रीम होता है कि वो अपनी लाइफ में कम से कम एक बार एक तगड़ा सा गेमिंग पीसी खरीदे, क्योंकि आप मोबाइल में चाहो कितना भी खेलो लेकिन गेमिंग का रियल फील आपको सिर्फ पीसी में ही मिलता है। और आप सबकी तरह मेरा भी ये बचपन से ही बहुत बड़ा ड्रीम रहा है कि मैं एक दिन खुद का गेमिंग पीसी बिल्ड करूंगा, लेकिन सच बोलूं तो मेरे पास पैसे नहीं थे और यहाँ तक कि दो साल यूट्यूब पर मेहनत करने के बावजूद भी मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं गेमिंग पीसी खरीदता। अब आप लोग ये सुनकर ये चीज जरूर बोलोगे, ए binzaid भाई साला तुम फिर तीन लाख का पीसी लाए कहां से? और मैं बोलूंगा जुगाड़। <laughs> वीडियो पूरा देखो, बहुत ही इंस्पायरिंग और फनी स्टोरी टाइम है। और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा प्लीज भाई लोग आज कर देना। आप सबकी तरह मैंने भी अपनी फ्री फायर जर्नी एक छोटे से मोबाइल फोन पे शुरू की थी और तीन साल से भी ज्यादा टाइम तक मैं सिर्फ फोन में ही खेलता था और यहाँ तक कि वीडियोस भी मैं फोन से ही एडिट करके अपलोड करता था। मुझे आज भी याद है उस फोन का रैम सिर्फ 700 एमबी था, तो वीडियोस रिकॉर्ड और एडिट करने में बहुत ही प्रॉब्लम होती थी। लेकिन फिर यूट्यूब से फर्स्ट पेमेंट आई लगभग दो सौ डॉलर और मैंने उससे एक अच्छा फोन लिया तो सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो गई। और सच बोलूं तो मैं फोन में ही खुश था क्योंकि मेरा फोन गेम प्ले और टिप्स एंड ट्रिक्स सब लोग बहुत ही ज्यादा पसंद करते थे। सब कुछ एकदम सही जा रहा था, हमारा गेम प्ले भी, फ्री फायर भी और हमारा चैनल भी। लेकिन अचानक फ्री फायर में पीसी गेम प्ले का ट्रेंड आ गया और आपको तो ये चीज पता होगा पीसी में ड्रैग हेडशॉट मारना, मूवमेंट स्पीड से खेलना कितना ज्यादा आसान होता है as compare to mobile game play, और इसीलिए सब लोग पीसी प्लेयर्स को ही देखने लग गए और फिर मोबाइल प्लेयर्स की इज्जत और व्यूज दोनों डाउन होने लगे। और एक टाइम ऐसा आया कि मोबाइल प्लेयर्स का गेम प्ले कोई देखता भी नहीं था, इसी वजह से मेरा भी चैनल डाउन हो गया। मेरे को आज भी याद है सब लोग कमेंट्स करते थे, भाई खतरनाक खेलो ना, उस पीसी प्लेयर की तरह आप क्यों नहीं खेल पाते। लेकिन मैं उनको क्या समझाता कि मोबाइल और पीसी गेम प्ले में जमीन आसमान का फर्क होता है। और फिर चैनल इतना डाउन हुआ कि ना चाहते हुए भी मेरे पास एक ही ऑप्शन था कि मैं पीसी में शिफ्ट हो जाऊं। लेकिन इतना आसान नहीं था, चैनल डाउन था, पैसे आ नहीं रहे थे और कुछ ही महीने पहले मैंने रॉयल एनफील्ड बाइक भी ली थी और अभी मेरे पास बचे थे सिर्फ एक डेढ़ लाख रुपए। मैं चाहता तो उतने में भी पीसी ला सकता था, लेकिन एक यूट्यूबर के काम के लिए अच्छा पीसी होना जरूरी है, वरना आप लोग अच्छी क्वालिटी में ना ही रिकॉर्ड कर सकते हो ना ही एडिट कर सकते हो। और अच्छा पीसी बन रहा था एग्जैक्ट ढाई लाख रुपए में और मेरे पास डेढ़ लाख ही थे। सच में दिमाग खराब हो रहा था, चैनल डेड था और एक लाख रुपए कम पड़ रहे थे। और एक बार ऐसा भी गंदा ख्याल आया कि चलो आईडी बेच देता हूँ, लेकिन मेरे दिल ने ये चीज माना नहीं। घर वालों से भी पैसे मांगने की हिम्मत नहीं हुई क्योंकि ऑब्वियस ही बात है वो लोग गेमिंग पीसी के लिए मानते नहीं। और फिर मैंने पैसे कहां से लाए और मेरे साथ स्कैम कैसे हुआ वो सुनने से पहले मैं आपके सिर्फ और सिर्फ बीस सेकंड लेना चाहूंगा। गाइज आप में से बहुत सारे बंदे मेरे को पूछते हैं कि मैं कौन सा स्क्रीन रिकॉर्डर यूज करता हूं। मैं यूज करता हूं ग्लिप स्क्रीन रिकॉर्डर, क्योंकि इस पर आप लोग इंटरनल प्लस टीममेट्स की भी वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हो और उसी के साथ आप लोग 60 एफपीएस।
पे बिना लैग के रिकॉर्ड कर सकते हो। और ये दो जीबी और तीन जीबी रैम वाले डिवाइसेस में भी बहुत ही परफेक्टली चलता है। साथ ही आपको क्लाउड स्टोरेज भी मिलता है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके जरूर से डाउनलोड करना। एक लाख कोई आपको ऐसे ही देगा नहीं, बोलने में तो बहुत छोटा अमाउंट लगता है लेकिन रियलिटी में अच्छा खासा अमाउंट होता है। और मेरे को जब लगा मेरे पास अब कोई ऑप्शन बचा नहीं है, या तो यूट्यूब छोड़ देना था या तो पीसी लाना था। यूट्यूब तो मैं छोड़ नहीं सकता था, तो मैंने लास्ट ऑप्शन चूज किया और मैंने अपनी बाइक बेच दी। घर वालों को ऑलरेडी मेरी बाइक के साथ नफरत थी तो उनको मनाना आसान था। और मैंने जिन यूट्यूब के पैसों से उस बाइक को खरीदा था उसी यूट्यूब के लिए उस बाइक को बेचना भी पड़ा। थोड़ा बुरा लगा, लेकिन मेरा यूट्यूब और फ्री फायर के लिए पैशन उससे बहुत बड़ा था। आप लोग सोचो मैंने कितना बड़ा रिस्क लिया होगा, वो भी तब जब मेरा चैनल डाउन था। लेकिन बचपन से ही मेरे को ऊपर वाले और खुद पे इतना भरोसा रहा कि मैंने इतना भी नहीं सोचा अगर पीसी की वजह से चैनल वापस ग्रो नहीं हुआ तो मेरी दो साल की कमाई वेस्ट हो जाएगी। मैंने पीसी लाया और सीधा प्रैक्टिस करने लग गया। सब कुछ सही जा रहा था, गेम प्ले भी बहुत अच्छा इंप्रूव हो रहा था, लेकिन सिर्फ एक महीने बाद साला पीसी बैठ गया। मैंने जिस कंपनी से ऑनलाइन पीसी बिल्ड किया था उनको मैंने मेल किया, लेकिन उन्होंने रिप्लाई नहीं दिया। तो मैंने नजदीक के ही सर्विस सेंटर में पीसी लिया और वहां पे मेरे को अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा शौक लगा। उन्होंने मेरे को बोला आपके पीसी का ग्राफिक्स कार्ड और मदरबोर्ड सेकंड हैंड, मतलब उस ऑनलाइन कंपनी ने मेरे साथ स्कैम किया था। और आपको ये चीज पता होगा, ग्राफिक्स कार्ड पूरे पीसी से भी महंगा होता है। मैंने उस पीसी बिल्ड कंपनी को डायरेक्ट कांटेक्ट किया और उन सालों ने बोला हमने न्यू पार्ट्स ही लगाए थे और उल्टा मुझ पे ही इल्जाम लगाया कि आपने ही कुछ किया होगा। आप सोचो आपने दो साल जो पैसे दिन रात मेहनत करके कमाए हो उनका एक पीसी लिया हो और आपके साथ स्कैम हो जाए, आप क्या करोगे? मैं तो साला टूट गया था। उस कंपनी को उल्टा फंसाने का एक तरीका था, लेकिन तब मेरे को उस बारे में पता नहीं था। चैनल भी गया, बाइक भी गई और पीसी भी। मैं रोज उस कंपनी को मेल करता था और वो साला मेरे को रिप्लाई भी नहीं देते थे। मैं सच में यूट्यूब छोड़ने वाला था और शायद मैं आज यहाँ पे नहीं होता, लेकिन पता नहीं साला क्यों मैं कभी हार ही नहीं माना। इससे पहले भी दो बार चैनल डाउन हुआ था और कहीं ना कहीं मैं जानता था मैं शायद वापस उठूंगा। अपने पैशन के लिए और आप लोगों के प्यार के लिए मैं फिर से एक बार मेहनत करना शुरू कर दिया। मैंने पीसी को दिमाग से निकाल दिया और मैं भूल गया मेरी कभी बाइक भी थी और मैं वापस फोन पे वीडियोस बनाना शुरू किया, लेकिन इस बार अपना हंड्रेड परसेंट दिया। साला इतनी मेहनत की किस्मत को भी हमारा साथ देना पड़ा और देखते ही देखते हम लोग जितनी भी वीडियोस डालते गए सारी वायरल होने लगी। और जब चैनल एक्टिव हुआ तो मैंने सीधे उस कंपनी को धमकी दी कि अगर मेरे मसले पे ध्यान नहीं दिया मैं सीधे एक्सपोज वीडियो बना दूंगा। और उन लोगों ने जब मेरे ग्राफिक्स कार्ड का सीरियल नंबर मैच किया तो उनको ये चीज पता चला कि ये सेम ग्राफिक्स कार्ड और वो ग्राफिक्स कार्ड डेढ़ साल पुराना था। और जब उस कंपनी के ओनर को पता चला उसने मेरे को डायरेक्टली कॉल किया। असल में वो कंपनी एकदम जेन्युइन थी, लेकिन उनके एक एम्प्लॉय ने मेरे साथ फ्रॉड किया था। मैंने वो पीसी उनको वापस पार्सल किया और उन्होंने मेरे को नया पीसी बिल्ड करके दिया। उसके बाद मेहनत की और आप लोगों ने सपोर्ट किया और इसीलिए आज मैं आप सबके सामने खड़ा हूं। फिर रॉयल एनफील्ड बाइक तो मैं कभी ला नहीं पाया क्योंकि मेरे पास अभी एक बीएमडब्ल्यू की बाइक है और वो सब पॉसिबल हुआ सिर्फ आपके प्यार की वजह से। और इसी हफ्ते में हम लोगों ने अपना ड्रीम पीसी बिल्ड किया लगभग आठ डॉलर का, उसका फ़ोटो सबसे पहले मैं सिर्फ़ आप लोगों को ही दिखाना चाहूँगा। लेकिन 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 अगर आप चाहते हो पूरा सेटअप टूर वीडियो तो इस वीडियो पे लाइक टारगेट है एक लाख लाइक का, कंप्लीट करा दोगे तो सेटअप टूर वीडियो भी आ जाएगा। इसीलिए बोलता हूँ खुद पे भरोसा रखो और सारा हार्डवर्क खुद करो। किसी के सपोर्ट की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोई भी आपको सक्सेसफुल नहीं बनाएगा। आपको खुद के दम पे खुद पे भरोसा करके मेहनत करनी है, तभी जाके आप लाइफ में कुछ बनोगे। तो यही था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा प्लीज़ लाइक कर देना इस वीडियो पे एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, I love you all. और हाँ, ग्लिप स्क्रीन रिकॉर्डर को चेकआउट करना मत भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन में।